हेलो दोस्तों, आपके अपने channel Sushila family with tips में स्वागत है। तो मैं लेके आई हूँ एक यूज़फुल वीडियो जिसको देखने के बाद आपकी किचन और घर के कामों को आसान करेंगे और साथ ही साथ हम एक ऐसा जुगाड़ बनाएँगे जिससे छोटी सी एक बोतल में किचन के ढेर सारे बर्तनों को हम रख सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही यूज़फुल है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए देख लेते हैं हमारा पहला tips. तो देखिए आप देख पा रहे हो कि साड़ी देखिए हैंगर में लगी हुई है, फिर भी कितनी बिखरी हुई लग रही है। तो क्या होता है कि साड़ियों को चाहे हम कितना भी सेट करके रखें, साड़ियाँ इस तरह से बिखर जाती है और फिर हमें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है जब भी हम साड़ियों को रखते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे आप भी यूज़ करिएगा और मैं भी कर रही हूँ। तो देखिए क्या करना है कि साड़ियों को मैंने अच्छे से देखिए इस तरह से पहले समेट लिया है। अब मैं देखिए क्या करूँगी, लूँगी एक हैंगर और इस साड़ी को देखिए हमें वहाँ पे रखना है जितना हमें उसका जैसे लेंथ रखनी है, साइज़ रखनी है, उसी के हिसाब से हमें साड़ी को देखिए एक साइड में हैंगर को लगाना है साड़ी के ऊपर। और लगाने के बाद इतना हमारा ये हो गया और दूसरा पार्ट हम देखिए इस तरह से लगा देंगे। अब ये होगा कि ये साड़ी बिल्कुल भी नहीं बिखरेगी। फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है। इस तरह से देखिए चाहे आप हेवी वाली साड़ी हो या फिर जो लेस वाली साड़ी होती है तो आप इस तरह से उसको रख सकते हो, बिल्कुल भी इसके जो पार्ट है इधर उधर नहीं खिसकेंगे और अच्छे से ये पैक रहेगी। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसी को मैं एक लेके और tips देना चाहूँगी। क्या होता है कि इसी के साथ हमें ब्लाउज़ की भी ज़रूरत होती है, तो हम क्या करते हैं ब्लाउज को देखिए समेट के इसके ऊपर डाल देते हैं। इससे ये होता है कि ब्लाउज नीचे गिर जाता है, बिखर जाता है। तो वो ट्रिक आपको नहीं अपनानी है। देखिए आपको क्या करना है कि इसका जो भी ब्लाउज है वो आप ले लीजिए और लेने के बाद उसके जो बटन है वो आप खोल लीजिए। खोलने के बाद देखिए क्या करना है कि ये मैंने ब्लाउज लिया है और इसके दो देखिए बटन मैंने खोल लिए हैं। अब हमें क्या करना है, इस तरह से आपको पहनाना है। जी हाँ, जैसे हम ब्लाउज पहनते हैं सेम साड़ी को भी आप ब्लाउज इस तरह से पहना लीजिए। कपड़ों को लेकर सभी महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है, चाहे हम छोटे कपड़े सेट करके रखें या बड़े, या फिर हमारी इस तरह की कोई साड़ियाँ हो, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। इसीलिए मैंने आपको ये tips बताया है, क्योंकि मैं भी इस तरह से ही ट्राई करती हूँ और मुझे बहुत ही ये अच्छा लगा था, तो इसलिए मैंने आपको भी ये बताया, क्योंकि इससे हमारे ब्लाउज भी एक साथ मिल जाएंगे, इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ेगा और साड़ी भी क्या है कि ये अच्छे से पैक रहेगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ब्लाउज की जो भी बाजू थी वो अंदर की साइड में कर ली है, ताकि क्या है दिखने में ये ख़राब ना लगे। तो यहाँ पे अब देख सकते हो साड़ी देखिए अच्छे से पैक हो चुकी है, थोड़े से ऊपरी की साइड में ये साड़ी दिख रही है, इससे हमें पता चल जाएगा कि हमारी कौन सी ये साड़ी है।
फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल है सभी महिलाओं के लिए और आप इस तरह से देखिए एक tips यूज़ करिएगा और तीन तीन आपके फ़ायदे हो जाएँगे। एक तो देखिए, एक तो साड़ी अच्छे से पैक रहेगी, डस्टी कुछ नहीं लगेगी इसमें और हमें ब्लाउज की ज़रूरत होगी तो इधर उधर ढूंढना नहीं पड़ेगा। तीसरा हमारा ये रहेगा कि साड़ियाँ क्या है, बिखरी हुई नहीं लगेगी। तो बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों और परिवार के साथ ज़रूर से शेयर कर दे। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला tips. यहाँ पे देखिए मैंने लिया है बच्चों का बैग। तो छुट्टियों के दिन हम क्या करते हैं, बैग को अच्छे से धो के रख देते हैं, लेकिन आप देखोगे कि थोड़े ही दिन बाद में इसमें इतनी डस्टी लग जाती है और ऐसा लगता है कि हमने कई दिनों से बैग को धोया ही नहीं है। तो देखिए आपको क्या करना है, कोई भी आप कवर में डाल के ही बैग को रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं ले रही हूँ पिलो कवर। तो ये पिलो कवर देखिए ऐसे ही पुराना पड़ा था तो सोचा मैं इसका रीयूज़ कर लूँ। तो यहाँ पे देखिए ये बैग पड़ा था और ये धुला है तो इसको मैं अच्छे से इससे कवर कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, इससे ये होगा कि देखिए एक तो हमारा बैग क्या है अच्छे से पैक रहेगा, डस्टी नहीं लगेगी और डस्टी लगने से क्या होता है कि इसकी जो चेन होती है बैग की वो भी ख़राब हो जाती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से देखिए पैक करके रख सकते हो किसी कवर में डाल के। बहुत यूज़फुल ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कर दें। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है पानी का बोतल। तो क्या होता है कि अगर नॉर्मल पानी का बोतल होता है इस तरह का, कहीं पर भी हमें जाना हो तो आजकल हम पानी तो लेके ही जाते हैं गर्मियों में। सर्दियों में हमें पानी की उतनी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन गर्मियों में हम अगर पानी नहीं लेके जाएँगे तो वो क्या है कि हमें बहुत सी ऐसी दिक्कत भी हो जाती है। तो वो दिक्कत हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है, इसलिए आप जहाँ पर भी जाए पानी आप पहले लेके जाइएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जब हमारे पास वो जो ब्रांडेड वाली जो पानी ठंडा रहता है, गर्म रहता है, तो वो अगर बोतल नहीं है तो हम क्या करते हैं, नॉर्मल बोतल लेके जाते हैं। लेकिन क्या होता है कि थोड़ी ही देर बाद में पानी गर्म हो जाता है। तो क्या करना है, आपको पुराना कोई भी पिलो कवर ले लीजिए। लेने के बाद देखिए आपको इस तरह से लपेट लेना है। अब आप चाहे जहाँ पर जाओगे तो इसको इस तरह से लेके जा सकते हो। बहुत यूज़फुल ट्रिक है, ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा सबसे यूज़फुल tips. यहाँ पे देखिए मैंने लिया है छोटा सा एक बोतल। देखिए बोतल छोटा ज़रूर है, लेकिन आप देखिएगा कि इसका जो मुंह है वो बहुत ही बड़ा है, चौड़ा है। तो इसमें देखिए मैंने आइडिया लगाया कि इसको हम यूज़ कर सकते हैं कुछ ऐसे सामान रखने में। तो देखिए किचन के ऐसे बहुत से सामान होते हैं रखने के लिए। तो मैंने देखिए जो भी हमारे पास छोटे-छोटे जो चम्मच होते हैं, जैसे हमें कहीं बाहर जाना हो तो भी आप इसमें डाल के लेके जा सकते हो, या फिर आप किचन में रख रहे हो अलग से जो छोटे चम्मच होते हैं उसको आप देखिए इस तरह से इसके अंदर डाल के रख दीजिए। इससे ये होता है कि जो छोटे चम्मच होते हैं वो बड़े के साथ मिक्स नहीं होंगे और हमें आसानी से भी मिल जाएंगे। और अगर हम बाहर रखेंगे चम्मच को तो क्या है कि आजकल गर्मियों में मक्खियाँ मच्छर बहुत ही ज़्यादा रहते हैं तो वो भी इस पर नहीं लगेंगे। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला टिप। अगला टिप भी देखिए, ये मेरा बहुत ही यूज़फुल है। क्या होता है कि इस तरह के जो बोतल होते हैं, सरसों के तेल हो या कुछ कोई सा भी तेल हो सकता है, कोई भी सामान हो सकता है इसकी जगह पे। तो यहाँ पे देखिए मैं एक छोटा सा tips देना चाहूँगी, आपको शायद पसंद भी आएगा क्योंकि जो ये मैं बताने जा रही हूँ ये सभी के घर में होता है और ऐसा अगर हम करेंगे तो हमारे काम भी आसान हो जाएंगे और जो हमें दिक्कत होती है स्पेस की वो भी नहीं रहेगी। क्या करना है कि यहाँ पे देखिए मेरा एक छोटा बोतल था वो खाली पड़ा था और बड़ा वाला बोतल में क्या है कि तेल थोड़ा ही था, तो मैं उस बोतल से निकाल के तेल को देखिए छोटी बोतल में डाल रही हूँ क्योंकि तेल भी क्या है कि इसमें भरा दिखेगा और देखने में ख़राब नहीं लगेगा। और ये जो बड़ा बोतल था ये स्पेस भी ज़्यादा ले रहा था और बोतल क्या होता है कि एकदम हल्का होता है, कभी भी आंधी तूफान आते हैं तो क्या होता है कि नीचे गिरती रहती है और काम भी बढ़ता है, स्पेस भी देखिए ज़्यादा लेता है, देखने में भी सुंदर नहीं लगता है। इसलिए देखिए मैं इस छोटे बोतल में ये तेल डाल के रख दी हूँ। अब मुझे कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ना तो ये गिरेगी ना ही इसमें कोई ऐसी स्पेस की ज़रूरत होगी क्योंकि छोटा सामान है तो अच्छे से ये सेट हो जाएगा। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला tips. तो अगला टिप हमारे घर को डेकोरेट करने का है। क्या है कि हमारे पास पुराने कपड़े होते हैं, छोटे ऐसे कपड़े होते हैं या फिर दुपट्टे होते हैं पड़े होते हैं, उनका आज हम देखिए एक आइडिया लेके आए हैं, यूज़ करेंगे। क्या करना है, मेरे पास देखिए बहुत दिनों से ये इस तरह का कपड़ा पड़ा था और कब से सोच रही थी कि मैं इसका कुछ ऐसा बनाऊं जो मेरे घर में भी काम आ जाए और क्या है कि ये कपड़ा भी ऐसे वेस्ट ना रहे। यहाँ पे मैंने लिया है कुशन। तो देखिए कुशन का कोई कवर नहीं था और जो लगा हुआ था वो फट चुका था। तो अब मेरे पास इस तरह का ये कपड़ा था तो मैं सोच रही थी कि इसका मैं एक इसका कवर बना लूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से ये कवर बना रही हूँ। तो आप ध्यान से देखिएगा किस तरह से बनाना है। जितना भी आपको देखिए कपड़ा चाहिए उसी के हिसाब से आपको फोल्डिंग कर लेनी है पहले, और करने के बाद बीच में आपको देखिए इस तरह से थोड़ा सिलाई कर लेनी है। कच्ची सिलाई कर सकते हो या फिर आप मशीन से भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए मैं सेफ्टी पिन लगा रही हूँ। अगर मुझे कपड़े की फिर से ज़रूरत होगी कोई काम लेने में तो मैं इसको खोल के भी वापस से काम ले सकती हूँ। इसीलिए देखिए मैं सेफ्टी पिन का इस्तेमाल कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए थोड़े दिनों के लिए या फिर हम कई दिनों के लिए भी ये कवर बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से इसको फोल्ड किया और दोनों साइड में इस तरह से करना है। करने के बाद ये जो पार्ट है इस तरह से लेके आएंगे। अब हमें क्या करना है, सेम इस तरह से ही हमें ये वाला पार्ट को भी करना है। तो देखिए अगर हम इस तरह से काम करेंगे तो हमारे काम देखिए कितना आसान हो रहा है। ना तो हमने कोई मेहनत की, सिलाई की और यहाँ पे देखिए मैंने एक ले लिया है छोटा सा कलश टाइप का पिन और मैं इसमें ये लगा दूंगी। अब देखिए कितना ये अच्छा हमारा एक कुशन का कवर बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, मार्केट से अगर हम इस तरह के कुशन कवर लेके आएंगे तो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली में आते हैं। और आप देखिए घर में जो बेकार पड़ा था कपड़ा, उसी से आप इस तरह से कवर बना सकते हो। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको आज की इस वीडियो में कौन सा tips यूज़फुल लगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching my video.